नमस्कार, आज के इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं Desh Pradesh और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। मुंबई पुलिसकर्मियों की मनचाही मुराद पूरी हो गई है। जून से उनका वेतन 2700 से 5200 रुपए तक बढ़ गया है। तो कांग्रेस ने यह संकल्प लिया है कि वह भाजपा के भारत तोड़ो का जवाब भारत जोड़ो आंदोलन से देगी। वहीं ठाणे कोर्ट ने आय से अधिक संपत्ति के मामले में भाजपा नेता नरेंद्र मेहता एवं उनकी पत्नी सुमन के अग्रिम जमानत आवेदन को खारिज कर दिया है। इस बीच ईडी ने राकांपा नेता एकनाथ खड़से, उनकी पत्नी मंदाकिनी, दामाद गिरीश चौधरी समेत 5 लोगों की जब्ती की गई। 11 अचल संपत्तियों को खाली करने का नोटिस भेजा है। तो उधर करुणा शर्मा ने कहा कि धनंजय मुंडे के उनकी बहन रेणु के साथ ही नहीं, कई दूसरी महिलाओं के साथ भी संबंध है और उनके पास इसके सबूत भी है। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
जून से मुंबई पुलिसकर्मियों का वेतन 2007 से 5200 रुपये तक बढ़ गया है, लेकिन इस बढ़े वेतन के बाद अब पुलिस वाले बेस्ट में टिकट लेकर ही सफर कर पाएंगे। मुंबई पुलिस कमिश्नर संजय पांडे के इस फैसले से पूरे पुलिस महकमे में खुशी है। एक पुलिस अधिकारी ने विस्तार से इस बड़े वेतन के पीछे की कहानी बताई। इस अधिकारी के अनुसार कांस्टेबल से लेकर एएसआई की सैलरी का 2700 रुपये से लेकर 3200 रुपये तक बेस्ट के अकाउंट में हर महीने जाता था। इसी तरह पीएसआई से लेकर एसीपी का 4800 रुपये से लेकर 5200 तक बेस्ट के खाते में ट्रांसफर होता था। बदले में पुलिस वालों को बेस्ट की बसों में पूरे शहर में फ्री में सफ़र की छूट थी, लेकिन कई पुलिस वालों की शिकायत थी कि या तो वह लोकल ट्रेन में सफ़र करते हैं या उनके प्राइवेट वाहन है, इसलिए बेस्ट की बस में बहुत कम लोग ही सरकारी या पर्सनल काम से जाते हैं, इसलिए उनकी सैलरी का बेस्ट को जा रहा हिस्सा उन्हें ही दे दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। पुलिस कमिश्नर ने इसका रिव्यू किया और फिर नया आदेश निकाला। इस अधिकारी के अनुसार बहुत साल पहले तक पुलिस वेलफेयर फंड से बेस्ट को पुलिस वालों के सफ़र की रकम भेजी जाती थी। बाद में 50 से 100 रुपये तक पुलिस वालों के अकाउंट से रकम कटने लगी। धीरे धीरे रकम 5200 रुपये तक पहुंच गई। तब पुलिस वालों को लगा कि बेस्ट में फ्री सफ़र के नाम पर उनका काफ़ी आर्थिक नुकसान हो रहा है। यह बात पुलिस कमिश्नर ने भी महसूस की। शिरडी में शुरू प्रदेश कांग्रेस के नवसंकल्प कार्यशाला में मंत्री अशोक चव्हाण ने कहा कि कांग्रेस हिंदू विरोधी नहीं है, यह भाजपा का दुष्प्रचार है, इसका जवाब दिया जाएगा। चव्हाण ने कहा कि कांग्रेस सेक्युलर भले ही है, पर हम किसी धर्म के खिलाफ नहीं है। कांग्रेस का राष्ट्रवाद सच्चा है, जबकि भाजपा का राष्ट्रवाद एक दिखावा है।
बयालीस सदस्यों वाली प्रदेश कांग्रेस की राजनीतिक मामलों की समिति के सदस्यों की बैठक के दौरान कई सदस्यों ने कहा कि हमें हिंदू विरोधी छवि बदलनी होगी। कांग्रेस सिर्फ एक धर्म विशेष की पार्टी बनकर आगे नहीं बढ़ सकती। लिहाजा अब कांग्रेस ने यह संकल्प लिया है कि वह भाजपा के भारत तोड़ो का जवाब भारत जोड़ो आंदोलन से देगी। इस बारे में महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस की राजनीतिक समिति ने एक प्रारूप तैयार किया है, जिसके तहत समाज के विभिन्न वर्गों, गैर सरकारी संगठनों, सिविल सोसाइटियों, बुद्धिजीवियों और सामाजिक सांस्कृतिक संस्थाओं तथा समविचारी पार्टियों को साथ में लेकर भाजपा के खिलाफ मोर्चाबंदी की जाएगी। नवसंकल्प कार्यशाला में राजनीतिक संगठन, अर्थव्यवस्था, कृषि, किसान और सहकारिता, सामाजिक न्याय और युवा एवं महिला सशक्तिकरण पर चर्चा के लिए गठित छह समूहों का गठन कर चर्चा हुई। इन छह समूहों द्वारा तैयार रोड मैप कार्यशाला के समापन सत्र में आज पेश किया जाएगा। ठाणे कोर्ट ने आय से अधिक संपत्ति के मामले में जांच के घेरे में आए भारतीय जनता पार्टी के नेता व पूर्व विधायक नरेंद्र मेहता एवं उनकी पत्नी सुमन के अग्रिम जमानत आवेदन को खारिज कर दिया है। हालांकि मेहता के पास अभी गिरफ्तारी से राहत पाने के लिए हाईकोर्ट जाने का विकल्प बचा हुआ है। कुछ दिनों पहले भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने इस मामले को लेकर मेहता व उनकी पत्नी के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। मामले में गिरफ्तारी की आशंका को देखते हुए मेहता व उनकी पत्नी ने ठाणे की विशेष अदालत में अग्रिम जमानत आवेदन दायर किया था। विशेष न्यायाधीश आर आर काकानी ने कहा कि आरोपियों पर गंभीर अपराध के आरोप है, इसलिए उन्हें अग्रिम जमानत नहीं दी जा सकती है। मीरा भायंदर इलाके से भाजपा के पूर्व विधायक रहे नरेंद्र मेहता और उनकी पत्नी सुमन मेहता के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज कराया है। नवघर पुलिस स्टेशन में दर्ज एफआईआर में एसीबी ने आरोप लगाया है कि मेहता ने 1 जनवरी 2006 से 31 अगस्त 2015 के बीच सरकारी पद पर रहते हुए जो संपत्ति अर्जित की वह उनकी आय के ज्ञात स्रोतों से आठ करोड़ पच्चीस लाख इक्यावन हजार सात सौ तिहत्तर रुपये ज़्यादा है। एसीबी का दावा है कि गलत तरीके से हासिल की गई संपत्ति छिपाने में सुमन मेहता ने भी उनकी मदद की, इसलिए पति पत्नी दोनों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। प्रवर्तन निदेशालय ने वरिष्ठ राकांपा नेता एकनाथ खड़से, उनकी पत्नी मंदाकिनी, दामाद गिरीश चौधरी समेत पांच लोगों की जब्त की गई ग्यारह अचल संपत्तियों को खाली करने का नोटिस भेजा है। इन संपत्तियों को ईडी ने पिछले साल अगस्त महीने में सैद्धांतिक रूप से जब्त किया था। जब्त की गई संपत्तियों की कीमत पाँच करोड़ पचहत्तर लाख रुपए से ज़्यादा है। तीस मई को भेजी गई नोटिस में ईडी ने कहा है कि अगर संपत्तियां दस दिनों में खाली नहीं की गई तो जांच एजेंसी कानून के मुताबिक इसे खाली कराएगी। राज्य सरकार के संबंधित अधिकारियों को भी कहा गया है कि वे इन संपत्तियों की बिक्री या लीज पर देने की इजाज़त न दें। जब्त की गई खड़से परिवार की संपत्तियों में लोनावला स्थित बंगला, जलगांव स्थित तीन फ्लैट और तीन भूखंड शामिल है। आरोप है कि देवेंद्र फडणवीस सरकार में राजस्व मंत्री रहते एकनाथ खड़से ने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए भोसरी के एमआईडीसी इलाके में तीन दशमलव एक एकड़ जमीन बाजार भाव से काफ़ी कम कीमत में खरीद ली थी।
इसी मामले में खड़से ईडी की जांच के घेरे में है। इसी बीच आयकर विभाग की टीम ने कर चोरी के संदेह में एम्बेसी समूह के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स स्थित ऑफिस में छानबीन की। कंपनी का मुंबई स्थित कार्यालय इंडिया बुल्स रियल एस्टेट परिसर में है। मुंबई के साथ कंपनी के बेंगलुरु और गुरुग्राम में स्थित परिसरों में भी छापे मारे गए। वहीं कंपनी की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि आयकर विभाग की टीम नियमित जांच के लिए पहुंची थी। हम नियमों का पालन करते हैं और अधिकारियों को जांच में पूरा सहयोग कर रहे हैं। सामाजिक न्याय मंत्री धनंजय मुंडे की कथित दूसरी पत्नी करुणा शर्मा ने एक बार फिर उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। करुणा शर्मा ने दावा किया कि मुंडे के दबाव के चलते ही उनकी मां ने आत्महत्या की है। शर्मा ने यह भी कहा कि मुंडे के उनकी बहन रेणु के साथ ही नहीं, कई दूसरी महिलाओं के साथ भी संबंध है और उनके पास इसके सबूत है। कुछ महिलाएं उनके खिलाफ मुंह खोलने को तैयार है तो कुछ डर के मारे बोलना नहीं चाहती, लेकिन मुंडे के व्यवहार से वह दुखी है। करुणा शर्मा ने कहा कि उनके पास एक सीडी है जिसके सार्वजनिक होने पर महाराष्ट्र में भूचाल आ जाएगा। इस सीडी में सभी कारनामे रिकॉर्ड है। करुणा ने कहा कि उनकी बहन रेणु मुंडे के बारे में एक बड़ा खुलासा करने वाली थी, इसलिए उसे जबरन वसूली के फर्जी मामले में फंसाकर जेल भेज दिया गया। पुलिस ने उसके मोबाइल और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जब्त कर सबूत भी नष्ट करने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि मुंडे के खिलाफ उनकी शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी उन्हें बचा रही है। शर्मा ने कहा कि मैं पवार की इज्जत करती थी, लेकिन वे जिस तरह की भूमिका अपना रहे हैं वह देखकर अच्छा नहीं लग रहा। शर्मा ने मुंडे को मंत्री पद से हटाने की मांग की। साथ ही उन्होंने दावा किया कि वे मुंडे की पहली पत्नी है और उनके पास इसके सबूत भी है। वह कभी भी इसके लिए हर परीक्षण को तैयार है।
सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने दावा किया है कि उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया पर भी फर्जी केस की तैयारी की जा रही है। तो अभिनेता अक्षय कुमार ने कहा है कि ज्ञानवापी मस्जिद के अहाते में जो शिवलिंग मिला है वह दिखने में शिवलिंग जैसा ही है। वहीं जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में आतंकवादियों ने एक बैंक में घुसकर बैंक के मैनेजर को गोली मार दी। इस बीच आगरा के मलपुरा के एक मदरसे में पढ़ने वाली बालिका के साथ रेप का मामला सामने आया है। रेप का आरोप मौलाना पर लगा है। तो उधर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी कोरोना वायरस संक्रमण का शिकार हो गई है। कांग्रेस के कुछ अन्य नेताओं के भी संक्रमित होने की खबर है। देश की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अपने खास मंत्री सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी के बाद अब दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने दावा किया है कि उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया पर भी फर्जी केस की तैयारी की जा रही है, उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सकता है। बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने सभी जांच एजेंसियों को मनीष सिसोदिया के खिलाफ कोई न कोई फर्जी केस तैयार करने को कहा है।
जैसे उन्होंने सत्येंद्र जैन के खिलाफ फर्जी केस किया है, वैसे ये लोग मनीष जी के खिलाफ भी केस बना रहे हैं। उन्होंने दावा किया है कि सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया को फर्जी मामलों में जेल में डालकर ये लोग दिल्ली में स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में जो अच्छे काम हो रहे हैं उसे रोकना चाहते हैं। पर चिंता मत कीजिए, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। सभी अच्छे काम चलते रहेंगे। केजरीवाल ने कहा कि अगर मनीष और सत्येंद्र भ्रष्ट है तो ईमानदार कौन है? मेरी प्रधानमंत्री जी से हाथ जोड़कर विनती है कि एक एक कर जेल में डालने की बजाय आप हमारी आम आदमी पार्टी के सभी मंत्रियों, सभी विधायकों को एक साथ जेल में डाल दीजिए। सारी जांच एजेंसियों को बोल दीजिए कि एक साथ सारी जांच कर ले। आप एक एक मंत्री को गिरफ्तार कर रहे हो, इससे जनता के काम में बाधा पैदा होती है। यह दिलचस्प यह है कि जैन की गिरफ्तारी से कुछ महीने पहले केजरीवाल ने उनके बारे में भी ऐसा दावा किया था। इस बीच स्मृति ईरानी ने जैन को क्लीन चिट देने पर केजरीवाल पर पलटवार करते हुए कहा कि वह खुद जज क्यों बन जाते हैं। अभिनेता अक्षय कुमार ने ज्ञानवापी विवाद पर अपनी प्रतिक्रिया में कहा है कि ज्ञानवापी मस्जिद के अहाते में जो शिवलिंग मिला है वह दिखने में शिवलिंग जैसा ही है। हालांकि उन्होंने कहा कि वीडियो में जो आकृति नजर आ रही है उसके बारे में सरकार या फिर एएसआई वाले, आर्कियोलॉजिकल सर्वे वाले और जज बेहतर तरीके से बता पाएंगे। उन्हें इस बारे में ज़्यादा पता है। मैंने बस वीडियो देखा है, हमें वो उतना समझ नहीं आएगा। देखने में शिवलिंग ही लगता है। कंगना रनौत ने भी हाल ही में इसे शिवलिंग जैसा बताया था। जब वह फिल्म धाकड़ के प्रमोशन के लिए बनारस गई तो उन्होंने ज्ञानवापी मस्जिद विवाद पर भी बात की। कंगना रनौत ने कहा था कि जिस तरह मथुरा के कण-कण में भगवान कृष्ण और अयोध्या के कण-कण में भगवान राम बसते हैं, उसी तरह काशी के कण-कण में भगवान शिव बसते हैं। अक्षय भी हाल ही में सम्राट पृथ्वीराज के प्रमोशन के लिए बनारस गए थे। उन्होंने वहां गंगा घाट पर डुबकी लगाई और मंदिर में आरती भी की। बता दें कि बनारस में काशी विश्वनाथ मंदिर के बगल में ज्ञानवापी मस्जिद है, जिस पर पिछले कुछ वक्त से विवाद चल रहा है। इस मस्जिद में मिले शिवलिंग के बाद लगातार सवाल उठ रहे हैं। कोर्ट ने इस मस्जिद के परिसर में सर्वे करके यह पता लगाने का आदेश दिया कि वह पहले मंदिर था या मस्जिद। इसकी कुछ तस्वीरें और वीडियो भी वायरल हुए। अक्षय कुमार की इस प्रतिक्रिया के बाद सिने जगत से और भी आवाज़ें उठने लगी है और नामचीन चेहरे इस विवाद को लेकर मुंह खोलने लगे हैं। जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में एक बार फिर बड़ी आतंकी वारदात सामने आई है। यहाँ आतंकवादियों ने एक बैंक में घुसकर बैंक के मैनेजर को गोली मार दी। मैनेजर को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर उन्होंने दम तोड़ दिया। बैंक मैनेजर विजय कुमार राजस्थान के रहने वाले थे। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि इलाकाई देहाती बैंक के कर्मचारी विजय कुमार को बैंक परिसर के अंदर गोली मार दी गई। बता दें कि दो दिन पहले ही जम्मू रीजन के सांबा जिले की रहने वाली रजनी बाला की मंगलवार को कुलगाम के सरकारी स्कूल में आतंकवादियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। उससे भी पहले बड़गाम जिले के तहसीलदार चंदूरा के कार्यालय में घुसकर क्लर्क राहुल भट्ट की 12 मई को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी।
आतंकियों ने दो नागरिकों और कश्मीर में तीन ऑफ ड्यूटी पुलिसकर्मियों की भी हत्या कर दी थी। स्थानीय लोगों का कहना है कि बड़गाम के बाद कुलगाम में कश्मीरी पंडितों के बाद अब गैर कश्मीरियों को निशाना बनाया जा रहा है। इस बीच बैंक मैनेजर की हत्या के बाद सुरक्षा बलों ने इलाके को घेर लिया और आतंकवादियों की तलाश की जा रही है। उधर कश्मीर में आतंकी वारदातों को लेकर शुक्रवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के साथ बैठक करने वाले हैं। सूत्रों के अनुसार हाल ही में घाटी में लगातार हो रही आतंकी घटनाओं को रोकने के लिए केंद्र सरकार कोई बड़ा कदम उठा सकती है। आगरा के मलपुरा के एक मदरसे में पढ़ने वाली बालिका के साथ रेप का मामला सामने आया है। रेप का आरोप मौलाना पर लगा है। पीड़िता ने कहा है कि ऐसा दो अन्य बच्चियों के साथ भी हुआ है। पीड़िता की तहरीर पर आरोपी मौलाना और दो अन्य के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। आरोपी मौलाना अपने परिवार के साथ फरार है। जानकारी के अनुसार थाना मलपुरा के मदरसा मदीना तुली इस्लाम तेली पाड़ा मुल्ला की प्याऊ धनौली में एक महिला ने अपनी नाबालिग बेटी का प्रवेश कराया था। तीन साल से उसकी बेटी मदरसे में पढ़ने जा रही थी। मदरसे का संचालन शाकिर नाम का मौलाना करता है। आरोपी मौलाना ने 20 मई को उसकी नाबालिग बेटी के साथ रेप किया। जब महिला इसकी शिकायत करने मदरसे में गई तो मौलाना के बेटे फैजुल खतीजा और उसके दादा ने उसको डरा धमका कर भगा दिया। साथ ही उसे मदरसे से निकलवाने की धमकी देने लगा। महिला और उसकी बेटी को जान से मारने की भी धमकी दी गई। पीड़िता अपनी शिकायत लेकर एसएसपी सुधीर कुमार सिंह के पास पहुंची। एसएसपी के आदेश पर आरोपी मौलाना शाकिर, उसके दोनों बेटे और दादा के खिलाफ मुकदमा पंजीकृत कर लिया है। इस मदरसे में तीस लड़कियां पढ़ती है। लड़कियां मदरसे में रहकर ही पढ़ाई करती है। इन बच्चियों को दो शिक्षक पढ़ाते हैं। बालिका ने बताया कि मौलाना ने दो अन्य बालिकाओं के साथ भी गंदी हरकत की है, लेकिन डर के कारण वे किसी से कुछ भी नहीं कह पाई है। Child rights activist Naresh Paras ने यूपी के सभी मदरसों की जांच करने की मांग की है। विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार उत्तर प्रदेश लौटी कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी को दो दिन तक लखनऊ में रहना था, लेकिन वह कल देर रात ही दिल्ली लौट गई। बताया जा रहा है कि प्रियंका की यूं अचानक दिल्ली लौट जाने की भनक पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को भी नहीं लगी। उन्हें भी उनके जाने के एक डेढ़ घंटे बाद ही पता चला। अलग अलग तरह की बातें हो रही है। इस बीच खबर है कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी कोरोना वायरस संक्रमण का शिकार हो गई है। कांग्रेस के कुछ अन्य नेताओं के भी संक्रमित होने की खबरें हैं। हाल ही में वह राजस्थान के उदयपुर में आयोजित चिंतन शिविर में शामिल हुई थी। उस कार्यक्रम में पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी समेत कांग्रेस के सैकड़ों नेताओं ने शिरकत की थी। कांग्रेस नेता सुरजेवाला का कहना है कि बुधवार शाम को वह कोविड 19 पॉजिटिव आई है। उन्हें बीमारी के हल्के क्षण नजर आ रहे थे और उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया था। उन्होंने कहा था कि बीते हफ्ते सोनिया गांधी ने कई और नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ बैठकें की थी। इनमें से कुछ कोविड संक्रमित हुए हैं। हालांकि कांग्रेस नेता ने बताया कि प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश होने की तारीख वही रहेगी। ईडी ने सोनिया को 8 जून को पूछताछ के लिए बुलाया है। सोनिया गांधी पहले भी फेफड़ों में संक्रमण का शिकार हो चुकी है। साल 2014 में उन्हें राजधानी दिल्ली सहित सर गंगाराम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालांकि उस दौरान कहा जा रहा था कि कांग्रेस नेता को एहतियात के तौर पर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इसी तरह नवंबर 2020 में भी डॉक्टर की सलाह पर वह दिल्ली के भारी प्रदूषण से बचकर तटीय राज्य गोवा में चली गई थी।
इराक का मोसुल जलाशय पूरी तरह सूख गया है। इस जलाशय के पानी के नीचे 3400 साल पुराना शहर मिला है। तो यूक्रेन को भारी हथियार मुहैया कराने के मुद्दे पर पश्चिमी देशों के मोर्चे में दरार आ गई है। वहीं सऊदी अरब ने सभी प्रकार के विजिट वीज़ा धारकों के लिए 9 जून से चार हवाई अड्डों के जरिए देश में प्रवेश करने पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। इस बीच ईरान में अपने पार्टनर को शादी के रिश्ते में धोखा देने के मामले में इक्यावन लोगों को मौत की सज़ा सुनाई गई है। इन लोगों को पत्थरों से मार मार कर मौत दी जाएगी। तो उधर भारतीय मूल के ब्रितानी अभिनेता अजय छाबड़ा लंदन में बकिंघम पैलेस के बाहर ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की ताजपोशी की सत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए बॉलीवुड शैली की वेडिंग पार्टी प्रस्तुत करेंगे। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
इराक में बढ़ते तापमान के कारण मोसुल जलाशय का पानी पूरी तरह सूख गया। इसके बाद का नज़ारा हैरान और विस्मित कर देने वाला है। जलाशय के पानी के नीचे छिपा प्राचीन शहर अब दुनिया को आकर्षित कर रहा है। लगभग 3400 साल पुराना यह शहर कभी उत्तरी मेसोपोटामिया के एक इंडो ईरानी साम्राज्य मितानी की टिग्रिस नदी पर स्थित था। कुर्द और जर्मन शोधकर्ताओं की एक टीम ने इस शहर का पता लगाया है। इस शहर की खुदाई करते वक्त पुरातत्वविदों ने एक महल और कई विशालकाय इमारतों की खोज की है। इनमें कई बहुमंजिला इमारतें शामिल है, जिनका इस्तेमाल संभवतः भंडारण और उद्योग धंधों के लिए किया जाता होगा। इस शहर में दीवारें अच्छी तरह संरक्षित है, जिसने खोजकर्ताओं को चौंका दिया है, क्योंकि अभी तक माना जाता था कि 1350 ईस्वी सन पूर्व में आए भूकंप में शहर नष्ट हो गया था। चौंकाने वाली बात यह भी है कि इस शहर में इमारतों की दीवारें मिट्टी की बनी है, जो कई साल तक पानी में डूबी होने के बावजूद बेहद अच्छी स्थिति में है। शहर में मिले पांच चीनी मिट्टी के बर्तन सबसे आश्चर्यजनक चीजें हैं, जिनमें सौ से अधिक अभिलेखागार मौजूद है। शोधकर्ताओं का मानना है कि संभवतः इनमें कई चिट्ठियां हैं जो अभी भी अपने मिट्टी के लिफाफे के भीतर है। किसी तरह के नुकसान से बचाने के लिए शहर में खोजी गई चीज़ों को प्लास्टिक शीट से ढक दिया गया है। दोनबास में रूस के भीषण हमलों के बीच यूक्रेन को भारी हथियार मुहैया कराने के मुद्दे पर पश्चिमी देशों के मोर्चे में दरार आ गई है। अमेरिका और उसके यूरोपीय सहयोगी यूक्रेन को लगातार ज़्यादा शक्तिशाली हथियार मुहैया कराने के मुद्दे पर बट गए हैं। फ्रांस और जर्मनी के नेतृत्व में पहला गुट यूक्रेन को लगातार हथियार देने का विरोध कर रहा है। इस गुट को डर है कि इससे संघर्ष लंबा खींचेगा और आर्थिक घाटा बढ़ता चला जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक असहमति का केंद्र रूस की ओर से लंबे समय तक पैदा होने वाले खतरे और क्या वास्तव में यूक्रेन जंग के मैदान में जीत हासिल कर पाएगा, इसको लेकर है। यही वजह है कि फ्रांस और जर्मनी के नेतृत्व वाला गुट यूक्रेन को आक्रामक और लंबी दूरी तक मार करने वाले हथियार मुहैया कराने से परहेज कर रहा है। यूक्रेन को रूस के हाथों गंवा चुके इलाकों पर फिर से कब्जा करने के लिए इन हथियारों की सख्त जरूरत है। उन्हें डर सता रहा है कि रूस सीधे नाटो को धमका सकता है।
वहीं दूसरी ओर अमेरिका, ब्रिटेन और मध्य तथा उत्तरीय यूरोपीय देशों का समूह मानता है कि पुतिन का हमला रूस के विस्तार की केवल शुरुआत है। रूस यूक्रेन की जमीन का इस्तेमाल करके पश्चिमी देशों पर हमला करना चाहता है। इसे देखते हुए अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन के प्रशासन ने ऐलान किया है कि उनका देश यूक्रेन को उच्च तकनीक से लेंस मध्यम दूरी तक मार करने वाला रॉकेट सिस्टम मुहैया कराएगा। सऊदी अरब ने सभी प्रकार के विजिट वीजा धारकों को 9 जून से चार हवाई अड्डों के जरिए देश में प्रवेश करने पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। इन चार हवाई अड्डों में जेद्दा, मदीना, यानबू और ताइफ हवाई अड्डे हैं। हज यात्रा के कारण यह प्रतिबंध लगाया गया है। हालांकि सऊदी अरब में रियाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के जरिए प्रवेश किया जा सकता है। सऊदी अरब एयरलाइंस द्वारा जारी एक बयान में कहा गया कि यह प्रतिबंध 9 जुलाई 2022 तक जारी रहेगा। सऊदी अरब की ओर से कहा गया है कि सभी प्रकार के विजिट वीजा धारकों को चार हवाई अड्डों के जरिए देश में प्रवेश की अनुमति नहीं होगी। ये हवाई अड्डे हज परमिट धारकों के लिए रिजर्व है। विजिट वीजा धारकों के पास राउंड ट्रिप का टिकट होना चाहिए। इसके साथ ही आगमन और वापसी रियाद हवाई अड्डे के जरिए ही होगी। इससे पहले 23 मई को सऊदी अरब ने अपने नागरिकों को 16 देशों की यात्रा करने से रोक दिया था। ये फैसला कोरोना के मामलों के कारण लिया गया था। इन देशों में लेबनान, सीरिया, तुर्की, Iran, Afghanistan, Bharat, Yemen, Somalia, Ethiopia, Congo, Libya, Indonesia, Vietnam, Armenia, रूस और वेनेजुएला शामिल है। इस बीच श्रीलंका ने फैसला किया है कि वह अपने देश से इस साल हज यात्री नहीं भेजेगा। इसका प्रमुख कारण श्रीलंका के सामने खड़ा आर्थिक संकट है। श्रीलंका 1948 के बाद से सबसे बुरे आर्थिक संकट से गुजर रहा है। ईरान में अपने पार्टनर को शादी के रिश्ते में धोखा देने के मामले में इक्यावन लोगों को मौत की सजा सुनाई गई है। इन लोगों को पत्थरों से मार मार कर मौत दी जाएगी। ईरान में मानवाधिकारों के हनन से जुड़े गुप्त दस्तावेजों के लीक होने के बाद चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। इन लोगों को शरिया कानून के तहत सजा सुनाई गई है। रिपोर्ट के मुताबिक कुल तेईस महिला और अट्ठाईस पुरुष इस भयानक सजा का इंतजार कर रहे हैं। इनमें से कई तो ऐसे हैं जिनकी उम्र बीस से तीस साल के बीच है। दरअसल ईरान एक इस्लामिक देश है। यहाँ शरिया कानून के तहत अपराध की सजा दी जाती है। इस्लामी न्यायाधीश व्यभिचार के प्रति शून्य सहनशीलता का रवैया अपनाते हैं। कुरान में व्यभिचार को एक गंभीर पाप माना जाता है। कानून के मुताबिक जिन्हें सजा सुनाई जाएगी उन्हें पहले कपड़े में लपेट दिया जाएगा और फिर उन्हें उनकी कमर तक रेत में दबा दिया जाएगा। कमर का ऊपरी हिस्सा मिट्टी के ऊपर रहता है। फिर उन्हें पत्थरों से तब तक मारा जाता है जब तक पीड़ित मर नहीं जाता। इस तरह मौत की सजा पाने वाले लोगों की कोई निश्चित तारीख नहीं होती है। इस तरह की सजा में कई बार लंबे समय तक पीड़ित अपने मरने का इंतजार करते रहते हैं। कोई निश्चित तारीख न होने से उनमें हमेशा डर बना रहता है। उन्हें अपनी मौत की तारीख का सिर्फ तब पता चलता है जब जल्लाद उन्हें ले जाने के लिए आता है। मौत की सजा देने वालों में ईरान को सबसे आगे माना जाता है। प्रति व्यक्ति फांसी की दर ईरान में सबसे ज़्यादा है।
भारतीय मूल के ब्रितानी अभिनेता अजय छाबड़ा लंदन में बकिंघम पैलेस के बाहर ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की ताजपोशी की सत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए बॉलीवुड शैली की वेडिंग पार्टी प्रस्तुत करेंगे, जिसमें विशेष रूप से डिजाइन की गई साड़ी और छह मीटर ऊंचा केक चार चांद लगाएंगे। छाबड़ा और उनकी नटखट प्रस्तुति मंडली को प्लेटिनम जुबली पेजेंट के लिए दक्षिण एशियाई नजरिए से राष्ट्रमंडल की विषय वस्तु पर आधारित प्रस्तुति के लिए चुना गया है। महारानी के शासन की प्लेटिनम जुबली का जश्न मनाने के लिए इस सप्ताहांत तक कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इक्यावन वर्षीय अभिनेता छाबड़ा ने उन्नीस सौ सैंतालीस में Duke of Edinburgh Prince Philip के साथ महारानी के शाही विवाह से प्रेरणा लेकर केक बनवाया है। जाने माने रंगमंच, टीवी एवं रेडियो कलाकार छाबड़ा नटखट के कलात्मक निदेशक सिम्मी गुप्ता के साथ मिलकर वेडिंग पार्टी की प्रस्तुति की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें दो लोगों के एक साथ आने से एकजुट होने वाले परिवारों और समुदायों की खुशी को दर्शाया जाएगा। London, Birmingham, Leicester, Manchester, Southampton और न्यूकेसल से विभिन्न आयु वर्ग के 250 कलाकार बॉलीवुड शैली की वेडिंग पार्टी प्रस्तुति का हिस्सा होंगे। नटखट ने कहा कि विशेष रूप से डिजाइन की गई प्लेटिनम जुबली साड़ी के जरिए राष्ट्रमंडल की भावना दिखाई जाएगी। गौरतलब है कि एलिजाबेथ द्वितीय अपने पिता के निधन के बाद 6 जून उन्नीस सौ बावन को ब्रिटेन की महारानी बनी थी।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।